Hello students, welcome back to the channel Dinesh sir. बहुत से बच्चे कमेंट कर रहे हैं सीईटी की एग्जाम्स को लेके, क्या सीईटी की एग्जाम Postponed हो गई है, जो सीईटी होने वाली थी जिस डेट को होनी है उस डेट को होगी या नहीं होगी। तो बहुत सारे आपके सवाल सीईटी को लेके जितने भी आपके क्वेश्चंस हैं उन सारे सवालों के जवाब सिर्फ एक वीडियो में। इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। बच्चों, ये जो सीईटी की न्यूज़ न्यूज़ चैनल्स पर चल रही है और मैंने भी बताया था अदर्स यूट्यूब चैनल पर आपने देखा है, तो सीईटी बहुत सारे टाइप्स की होती है महाराष्ट्र के अंदर अलग अलग कोर्सेज को लेके। बहुत सारी जो सीईटी है जो हायर डिग्रीज़ के लिए होती है, कुछ टेक्निकल डिग्रीज़ के लिए होती है, एंड कुछ सीईटी जो होती है वो इंजीनियरिंग फार्मेसी के लिए जो mht cet एक होती है। तो यहाँ पर बता दूँ, mht cet engineering pharmacy के लिए जो होती है उसको छोड़ के बाकी जितनी भी सीईटी हैं, एम पी एड हो गया, M Ed, B Ed, M Ed, L L B, B P Ed, B A, B S C, B Ed, integrated architecture C E T, okay. तो इतनी जो अलग अलग सी ई टीज़ है सबकी तारीखें जो है बदल गई है, यहाँ पर आप देख सकते हो। और जो mht cet है इंजीनियरिंग फार्मेसी की, उसकी तारीख नहीं बदली है, वो जैसे है वैसे ही है। और जो पीसीबी वाले हैं उनके लिए तो हॉल टिकट भी आ गया है। अब बहुत सारे बच्चों के सवाल थे कि सर पीसीएम का क्या, तो पीसीएम ग्रुप की जो एग्ज़ाम है वो 10 से 12 अक्टूबर के बाद है, उनका हॉल टिकट अभी तक रिलीज नहीं हुआ है। यहाँ पर आप देख सकते हैं फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स यानी पीसीएम ग्रुप के लिए जो हॉल टिकट है वो इस हफ्ते में जो है रिलीज कर दिया जाएगा। बायोलॉजी वालों की एग्ज़ाम 1 अक्टूबर से 9-10 अक्टूबर तक थी, इसलिए उनका अर्जेंट बेसिस पर हॉल टिकट रिलीज किया गया। और पीसीएम ग्रुप का जो हॉल टिकट है वो इस वीक में आएगा, ओके। और जो पीसीएम और पीसीबी इंजीनियरिंग फार्मेसी वाले बच्चे हैं उनकी जो एग्ज़ाम है, जो डेट्स हैं, हॉल टिकट पर जो डेट आएगा, टाइम शेड्यूल आएगा, उसी टाइम पर एग्ज़ाम्स होगी। अब आओ चलो कुछ बातें करते हैं डेटा के बारे में। mahacet.org ने जो mht cet 2020 है उसके इंजीनियरिंग और फार्मेसी के जो एडमिशन्स होंगे उनके लिए जो सीईटी ली जाती है mht cet 2020, ये एग्ज़ाम पहले तो Postponed नहीं हुई है, पहली बात। और इस एग्ज़ाम के लिए डेटा शीट जो है डिक्लेयर हो चुकी है mht cet की वेबसाइट पर, mahacet.org इस वेबसाइट पर। तो स्टेट वाइज रिपोर्ट आप देख सकते हैं कि इस सीईटी के लिए कितने बच्चों ने अप्लाई किया है। जैसे कि पहला देखेंगे आंध्र प्रदेश, आंध्र प्रदेश में 175 एप्लीकेशंस आए हैं टोटल, और जिसमें से पीसीएम के लिए 128 और पीसीबी के लिए 47 स्टूडेंट ने अप्लाई किया। यानी कि महाराष्ट्र में होने वाली सीईटी के लिए दूसरे राज्यों के बहुत सारे स्टूडेंट्स ने अप्लाई किया है। अगर महाराष्ट्र की बात करेंगे तो यहाँ देख सकते हो कि चार लाख पैंतीस हज़ार छः सौ तिरपन एप्लीकेशन सीईटी के लिए आए हुए हैं। यहाँ पर जो एक लाख बावन हज़ार पीसीबी और एक लाख तिरानवे हज़ार पीसीएम ग्रुप के लिए आए हैं और नब्बे हज़ार बच्चों ने पीसीएम और पीसीबी दोनों ग्रुप के लिए एप्लीकेशन दिए हैं। तो ये महाराष्ट्र का डेटा है चार लाख पैंतीस हज़ार। इसके अलावा टोटल आप देखोगे तो टोटल सभी पूरे भारत देश का मिला के चार लाख इक्यावन हज़ार इतने बच्चों ने सीईटी के लिए अप्लाई किया हुआ है। यानी कि लगभग सोलह हज़ार बच्चे जो महाराष्ट्र के बाहर से हैं जिन्होंने सीईटी के लिए अप्लाई किया है।
महाराष्ट्र के अंदर बात की जाए तो डिस्ट्रिक्ट वाइज भी आप रिपोर्ट देख सकते हैं, जैसे कि यहाँ अहमदनगर डिस्ट्रिक्ट है तो यहाँ पर टोटल पच्चीस हज़ार दो सौ सत्तासी बच्चों ने अप्लाई किया अहमदनगर से, पीसीएम के लिए पाँच हज़ार छः सौ उनतीस और पीसीबी के लिए दस हज़ार दो सौ सत्तावन इतने, और नौ हज़ार चार सौ बच्चों ने दोनों ग्रुप के लिए अप्लाई किया हुआ है। तो इस तरह से है। यहाँ मुंबई सिटी की बात करेंगे, मुंबई सबर्बन अगर बात करेंगे तो सत्रह हज़ार पाँच सौ उन्यासी बच्चों ने जो है अप्लाई किया है सीईटी के लिए, जिसमें दस हज़ार पीसीएम के लिए हैं, पाँच हज़ार पीसीबी के लिए हैं और एक हज़ार आठ सौ जो है दोनों के लिए हैं। तो इस तरह से आप अपने डिस्ट्रिक्ट में भी देख सकते हैं। इसके बाद बात करेंगे, ये महाराष्ट्र की यहाँ पर रिपोर्ट आप देख सकते हैं, चार लाख पैंतीस हज़ार बच्चे जो है महाराष्ट्र से अप्लाई किए हुए। कैटेगरी वाइज भी देख सकते हैं कि अलग अलग कास्ट कैटेगरी में कितने बच्चों ने अप्लाई किया है। तो ये पूरी रिपोर्ट जो है जनरेट हुई है। यहाँ पर फाइनली जो रिपोर्ट है महाराष्ट्र से पीसीएम के लिए एक लाख पचास हज़ार, पीसीबी के लिए एक लाख बानवे हज़ार और पीसीएम पीसीबी के लिए एटी नाइन थाउजेंड, टोटल चार लाख बत्तीस हज़ार जो है महाराष्ट्र से हैं। ओके, और अदर देन महाराष्ट्र से उन्नीस हज़ार टोटल दिख रहे हैं। सारी चीज़ें जो ऊपर आपने देखी, टोटल चार लाख इक्यावन हज़ार नौ सौ छः बच्चे जो सीईटी देने वाले हैं और उसमें से आप एक हैं, यानी आपका जो कंपटीशन है चार लाख इक्यावन हज़ार नौ सौ पाँच बच्चों के साथ है। ठीक है, तो ये रही पूरी सीईटी की डिटेल रिपोर्ट की पूरे भारत भर में कितने बच्चों ने सीईटी के लिए अप्लाई किया है, पीसीएम के लिए, पीसीबी के लिए, पीसीएम और पीसीबी ग्रुपिंग के लिए आपके पूरे स्टेट के अंदर डिस्ट्रिक्ट वाइज ये पूरी रिपोर्ट। और रही बात जो सीईटी Postponed होने वाली है, तो सीईटी जो है mht-CET को छोड़ के, यानी इंजीनियरिंग फार्मेसी वाली जो सीईटी है उसको छोड़ के बाकी सभी cet exam जो है आगे चली गई है। और पीसीएम की जो हॉल टिकट है वो इस वीक में रिलीज कर दी जाएगी, पीसीबी की पीसीबी की ऑलरेडी रिलीज हो चुकी है। तो ऐसी ही जानकारियाँ पाते रहने के लिए चैनल पर बने रहें, सब्सक्राइब बटन दबा लें और उसके बाद बेल आइकन बटन को भी दबा के रखें ताकि आपको लेटेस्ट नोटिफिकेशन मिलते रहें। मिलते हैं दोस्तों ऐसी ही और वीडियो में नई जानकारी के साथ। Bye everyone.